गांव में पतंगोत्सव चल रहा है। अचानक भीम मोर जैसी साइज की एक बड़ी पतंग देखता है। सब बच्चे उस बड़ी पतंग को लूटना चाहते हैं। भीम भी उनके पीछे चला जाता है। रास्ते में एक सीमेंट की दीवार आती है। सब बच्चे उसके टकरा जाते हैं, लेकिन भीम उस दीवार को तोड़कर पार निकल जाता है। पतंग जंगल में चली जाती है, जहाँ पर शेर रहता है। वहाँ बच्चों का जाना मना है। पतंग शेर के ऊपर से निकलती है और भीम शेर को भी दबोच देता है। फिर एक बनी रेबिट आता है, वो पतंग तक पहुँचने में भीम की मदद करता है। भीम बनी रेबिट की सहायता से मोर पतंग की पीठ पर बैठ जाता है। वो पतंग किसी और की नहीं बल्कि गांव के राजा की थी, जिनको राजा जी उड़ा रहे थे। भीम उसकी पतंग की पीठ पर बैठा हुआ है। भीम राजा जी के ऊपर आके गिर जाता है। भीम राजा जी के ऊपर बैठा हुआ है और तालियां बजा रहा है। राजा भी इससे खुश हो जाता है और भीम को चूम लेता है। गांव के सारे बच्चे महल में पहुंच जाते हैं। फिर राजा जी सबको एक एक पतंग गिफ्ट करते हैं। कालिया को कोई पतंग नहीं मिलती है। कालिया उदास हो जाता है। कालिया को उदास देख भीम कालिया को रोक लेता है और राजा जी कालिया को मोर पतंग गिफ्ट में दे देते हैं।